How to clear SBI clerk in first attempt. जैसा कि आप सब जानते हैं कि Quantitative Aptitude का जो सेक्शन होता है वो काफ़ी हद तक स्कोरिंग होता है और अगर क्लरिकल लेवल की बात करें तो ये आपके सिलेक्शन का बहुत बड़ा पार्ट भी बनता है। तो आज की वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि इस सेक्शन को आपको कैसे तैयार करना है, because आपके पास इनफ टाइम है। अगर आप सही ढंग से जा रहे हो इस स्ट्रेटेजी के साथ, डेफिनेटली आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी and you will able to score 35 out of 35 in prelims and mains में भी आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो, क्योंकि अलग से नहीं पढ़ना होता है, आपका जो वे होता है तैयारी का वो सही ढंग का होना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले आप सबको पता है कि प्रीलिम्स में 35 नंबर का आपका पूरा रहेगा क्वांट का सेक्शन, और उसमें भी जो आपके सब टॉपिक्स आने हैं उनका क्या वेटेज रहेगा और कैसे आपको पढ़ना है। ठीक, तो जैसे मैं आपको यहाँ पर बता दूं, आपके तीन पोर्शंस बनते हैं, तीन सेगमेंट है, speed maths, arithmetic and DI and caselet prelims के अकॉर्डिंग। सो, अगर हम बात करें तो स्पीड मैथ्स के जो टॉपिक्स हैं वो आपके सामने दिए हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, नंबर सीरीज जिसमें मिसिंग और रॉन्ग आती है, सिंप्लीफिकेशन और अप्रोक्सीमेशन। ठीक, सबसे पहली बात यह है कि ये आपको एग्जाम में अगर सिंप्लीफिकेशन आपका 15 नंबर का दिख गया तो ये आपको 10 से 20 नंबर तक मिल सकता है, मतलब कहने को मिनिमम 10 नंबर का तो ये आएगा ही, और 10 से 20 के बीच में चॉइस है कि आपको वो इन में से कौन सा पोर्शन दे या मिस करे। ठीक है, that means we can consider कि 10 टू 20 मार्क्स आप यहाँ से स्कोर कर सकते हो। तो डेली आपको कम से कम 25 से 30 क्वेश्चन, भले ही आप 5 क्वेश्चन क्वाड्रेटिक के लगा रहे हो, 5 क्वेश्चन या 10 क्वेश्चन मिसिंग रॉन्ग के लगा रहे हो, और मिसिंग रॉन्ग में भी रॉन्ग नंबर सीरीज को ज्यादा प्रैक्टिस करिए। ठीक है, सिंप्लीफिकेशन, अप्रोक्सीमेशन, इनके 5 5 10 10 क्वेश्चन लगाइए। दैट मीन्स टोटल 25 से 30 क्वेश्चन आपके हो गए, जो कि हार्डली आपका आधा घंटा यहाँ पर लेंगे। ये आपको Daily Routine में शामिल करने हैं, because इनको जितना कम टाइम में करोगे उतना ये बाकी के दो पोर्शन आप अटेंड कर पाओगे, क्योंकि हमें स्कोर करना है। आपको पता है क्लैरिकल का जो कट ऑफ है वो अच्छा जाता है, तो ये स्कोरिंग है, आप आराम से कर सकते हो, भले आपकी फील्ड रही हो क्वांट की या नहीं, कोई रिक्वायर्ड नहीं है। अब जो पढ़ रहे हो वो मैटर करता है। ठीक, इसके बाद अर्थमेटिक डीआई में कैसे पढ़ना है, स्मार्टली जाना है। ठीक है, कि कोई चीज ये नहीं कि बाद के लिए छोड़ना है, अभी से प्रैक्टिस करते जाना है। अर्थमेटिक की बात करें तो ये पोर्शन आपका एग्जाम में 10 से 12 नंबर का आपको मिलता है। ठीक है, तो 10 से 12 नंबर का मतलब क्या हुआ, अब इसमें जो कोर है आपका, जो मैंने अभी आपकी 10 बजे यूट्यूब पे क्लास स्टार्ट करी है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, daily ten A M, if you have any issue आप उनको डेली बेसिस पर फॉलो करो। उसके अलावा आपको सिर्फ और सिर्फ मॉक देना है, प्रैक्टिस करना है, क्विज दो, सेक्शनल दो, जो देना है, बट पूरी तैयारी जो भी एग्जाम में आजकल आ रहा है सब मैं करवा रही हूँ। परसेंटेज से आपको स्टार्ट करना है। ठीक, मैंने भी यहीं से स्टार्ट करवाया, पहले आपको मैंने मेमोरी बेस्ड करवाया, उसके बाद इस साल पेपर का पैटर्न क्या रह सकता है वो करवाया है, फिर उसके बाद टॉपिक वाइज स्टार्ट किया है परसेंटेज से। तो परसेंटेज की मैंने फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लास करवाई है, जिसमें थर्ड में आपका variable based moderate level questions भी हैं जो आपको प्री के साथ साथ मेंस में भी फायदा करेंगे और डीआई में भी। तो कोर आपको रेडी करना है, परसेंटेज, रेशियो, एवरेजेस, ये सारे टॉपिक्स मैं आपको यूट्यूब पे करवा रही हूँ एकदम फ्री। तो 10 बजे वाली सुबह क्लास भूले ना, और उसकी पीडीएफ बैंकिंग स्मार्टली टेलीग्राम चैनल पर आपको मिलेगी। ठीक, इसके बाद ये तीनों तैयार किए, फायदा क्या है, जो आपको एग्जाम में पाँच से दस नंबर का डीआई का जो पार्ट मिलेगा ना, अगर एक डीआई आती है तो पाँच नंबर का हो सकता है, उसके साथ एक केसलेट दे दे तीन नंबर का, लेकिन फिर भी हम मोटा मोटा मान के चले तो पाँच से दस नंबर का ये पोर्शन आपका कवर करता है, ठीक है। और ये मोस्टली स्टूडेंट इसको स्किप नहीं करना चाहते हैं because ये स्कोरिंग होता है, ये सिर्फ दो चैप्टर्स पे डिपेंड करता है मोस्टली आपका परसेंटेज और रेशियो। फिर भी मैंने एवरेजेस ऐड किया क्योंकि कभी कभी ये भी आपका ऐड हो जाता है। तो अभी देखो प्रीलिम्स की डीआई और केसलेट वेन डायग्राम, इसमें पूरा रोल इसका है, क्योंकि मैं अभी आपको यूट्यूब पे भी करवा रही हूँ, आप देख सकते हो, ठीक है, क्योंकि डीआई का बेस ही यही होता है। अब इसमें डीआई में क्या आना है, केसलेट वेन डायग्राम, ये आपको केसलेट बेस मिल सकती है। प्रीलिम्स डीआई में पाई चार्ट हो गया, डिग्री वेरिएबल बेस्ड आपको रेडी करना है, percentage based, pie plus table, table DI होगी, मिसिंग डीआई होगी, लाइन ग्राफ हो गया, बार ग्राफ हो गया, क्यूमुलेटिव डीआई होगी। तो ये पोर्शन मोस्टली आपको रेडी करने हैं, जिसमें line graph, bar graph, table DI, ये आजकल आपका पैटर्न ज्यादा बना हुआ है, ठीक है। पाई में भी डबल पाई चार्ट हो गया, pie percentage based, pie variable based हो गया, या फिर आपके ये सारे ही डीआई वेरिएबल फॉर्मेट में भी आ सकते हैं। तो ये सारी चीजें हम करेंगे, ठीक है, यूट्यूब पर। अब ये हो गया डन, तो पाँच से दस नंबर आपके यहाँ से आ सकते हैं। तो आपको क्या करना है, इसके लिए डेली बेसिस पे at least two to three DI practice करनी है डेली बेसिस पे प्रीलिम्स की, ठीक है। कोशिश करो ये सारी चीजें जो आप कर रहे हो ये क्विज फॉर्मेट में करो, ठीक है। तो क्विजेस अगर आपको नहीं मिलती, आप guidely की वेबसाइट पे फ्री क्विजेस दे सकते हो इसकी, या फिर आप guidely के पीडीएफ बंडल से या फिर SBI का इंडिविजुअल क्रैकर पैकेज है वहां से भी इसे दे सकते हो, ठीक। इसके अलावा फॉर प्रैक्टिस ये मैंने आपको चीजें बता दी, और क्लासेस की एग्जाम में अटेम्प्ट कैसे करना है स्मार्ट स्ट्रेटेजी के साथ, तो दस बजे कनेक्ट होइए यूट्यूब पर, मॉक भी बताऊंगी कि आपको कैसे अटेम्प्ट करना है, ठीक है। ये तीन पोर्शन आपको मेजोरिटी पे रेडी करने हैं, क्यों? क्योंकि ये कर लिए तो आप इस पे भी हावी होने लगोगे, that means daily basis पे आपका ये हो गए दो से तीन डीआई, और ये आपका पच्चीस क्वेश्चन, पच्चीस से तीस क्वेश्चन इसके हो गए, ठीक। ये डन हुआ पार्ट, ठीक। इसके बाद बात आती है अर्थमेटिक। तो मान लो आप टॉपिक वाइज जा रहे हो, तो अर्थमेटिक में आपको पहले अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करने पड़ेंगे प्री टू मेंस, और क्लैरिकल का एग्जाम है तो बहुत ज्यादा हाई लेवल तक नहीं जाना है आपको। तो इसके बाद आपके जो टॉपिक्स बचते हैं आप रेडी करो, उसके बाद profit and loss, time and work, pipe and cistern दोनों एक जैसे होते हैं, इन्हें कर लिया। एजेस पार्टनरशिप में बहुत लिमिटेड कॉन्सेप्ट्स होते हैं, तो ये एक एक दिन के टॉपिक है आपके, एक एक दिन में रेडी हो जाएंगे, ठीक। फिर है मिक्सचर एलिगेशन, क्यों? क्योंकि इन पर बेस्ड आपकी डीआई भी एग्जाम में आती है, ठीक है। फिर उसके बाद टीएसडी हो गया, बोट एंड स्ट्रीम हो गया, सीआईएसआई, मेंसुरेशन, पीएनसी, प्रोबेबिलिटी, जिसमें मेंसुरेशन आप पहले रेडी करो because इसके फॉर्मूले आपके डन हो गए तो प्रीलिम्स का आराम से आपका रेडी हो जाएगा, क्योंकि फॉर्मूला बेस्ड ही क्वेश्चन आने हैं, कुछ ज्यादा आता नहीं है। ये वाले टॉपिक्स आप बाद के लिए रख सकते हो, क्या CISI, PNC and probability, ठीक है, इनको आप बाद में ध्यान रखिएगा। बट यही है कि करना कैसे है, इसको स्टार्ट करना है, साथ में ये दो टॉपिक करके डीआई स्टार्ट कर देना है डेली बेसिस पे। फिर जैसे जैसे टॉपिक स्टार्ट होते जाएंगे आप मॉक में इन क्वेश्चंस को करने लगोगे, आपकी स्पीड आने लगेगी, ठीक है। और अर्थमेटिक के लिए मैं आपको एक चीज यहाँ पर क्लियर करना चाहूंगी कि अर्थमेटिक आपको एक दिन में नहीं आएगी। अर्थमेटिक जब आएगी आप डेली प्रैक्टिस करोगे, फिर मॉक दे रहे हो, उससे आपको वो इम्प्रूव होगी। और अर्थमेटिक टीआई आपका इम्प्रूव कराना मेरी ज़िम्मेदारी है दस बजे वाली क्लास के थ्रू, तो उसकी आप टेंशन ना ले, बस आपको कंसिस्टेंट रहना है। मान लो आपके पास पैंतीस से चालीस दिन है, अगर आप इतने दिन कंसिस्टेंट रहते हो गाइस तो प्री टू मेंस आप आराम से रेडी कर लोगे मेरे साथ। मेंस में क्या होगा, अब आपका क्या हो सकता है भाई, अर्थमेटिक के दो पार्ट्स और बन जाते हैं, क्वांटिटी बेस्ड हो गया आपका और डेटा सफिशिएंसी हो गई, ठीक है। तो ये चीज़ें आपकी मॉक टेस्ट में आएँगी, वो मैं कवर कराऊँगी, ठीक है, और आपके इसमें भी कवर करा दूँगी जो आपके टॉपिक वाइज अर्थमेटिक चल रही है। फिर मॉक को कैसे अटैम्प्ट करना है ये भी हम देखेंगे। तो आप जितना ज़्यादा quiz based, sectional based, mock, mock based study करोगे उतना आपको यहाँ पर प्रॉफिट होगा। मैं बस यही बताना चाहती हूँ। पढ़ना कैसे है, डेली बेसिस पे से स्टार्ट करिए, डीआई को डेली बेसिस पे स्टार्ट करिए एक से दो, उसके अलावा अपने टॉपिक्स को कंप्लीट करते जाओ। जैसे जैसे कंप्लीट होते जाएँगे आप मॉक देना स्टार्ट करोगे, आपके मॉक में मार्क्स भी इंक्रीज करना स्टार्ट करेंगे। एंड आपको मॉक अटेम्प्ट करने की स्ट्रैटेजी देखनी है तो वो मैंने यूट्यूब पर करवाई है। बाकी जो अभी आपकी लेटेस्ट क्लासेस चल रही हैं आप उन्हें ज्वाइन कर सकते हो यूट्यूब पर, प्लेलिस्ट में कमेंट सेक्शन में शेयर कर दूंगी। और डेली टेन ए एम पर आपकी ये लाइव क्लासेस होती हैं, ठीक है। इस तरीके से जाओगे आराम से आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो चलिए bye bye, take care, all the best.